दोस्तो यह आगे हम डाट वाली के जो पॉइंट है यह सीधा हम जाएंगे टर्णल के अंदर से तो हम पहुंच जाएंगे सारनपूर और इधर हम लेफ्ट टर्न लेंगे अब तो यह हमारे डाट वाली माता का जो मंदिर है वाला रस्ता हमारा शुरू हो जाएगा दोस्तो एड थो आहम ऐा चुके हैं दोस्तों डाट वाओली माता के पुराने वाली जो टनल है उस पे ये देखे हैं मंदिर पर पूसके माने द्यूंऊ जोदें कितनी फयर बहुत ज्यादा जेए क्या है इसान निगालिए भीना की बहुत भी फयर हैं अब हम पहुच्छし जाट वाली माता के मंदिर पे इतनी बीड़े बहुत बीड़े आज तो बहुत ही बीड़े बई परसाद अभी मैं ले रहा हूं परसाद ले रहा हूं और रहा हूं परसाद ले रहा हूं इस तो ले लिए हैं परसाद लेकर चुटते हैं मंदिर पे दर्शन करने के लिए जे मताराणी बहां है अब हम आगे हैं मातारानी के मंदिर में अब जे जाट वाना मताराणी बहा हूं अब आओ ये परसाद मैं ले दिया है अलवा पूरी गभी लगा दूना परसाद हमारा हूं पिया है भी ना तो दोस्तों मैंने चड़ा दिया है ये देखाए बहुत ही जीड़ है बहुत चाला दूना तो दोस्तों के हैं मताराणी के सब को कर्मा के पूजा की चाहां पेच्छोग जलाई जा रही है किती भीड़े मंदिन में बहुत बिड़े मैं बना रहा हूंगे अधिया है अधिया है नारियल का परसाद भी हमने चड़ा दिया है और आज डाट वाली माता पर भंडारा भी चल रहा है इस समय अभी हम लोग भी परसाद करेंड करेंगे सभी लोग बंडारा चल रहा है तो बंडारे के लिए हम पैट चल रहा है अभी परसाद में है आलू की सबजी हलवा चावल खूली और कड़ी अभी आने वाली है तो करते हैं सुरू बंडारा सब लोग बंडारा कर रहे हैं वीना कितनी भीड है बंडारे में बहुत भीड है बहुत अच्छा बंडारा बनावा है दोस्तों भीड बहुत है दर्सन हो चुके है मातरानी के बहुत अच्छा तरीक्के से तो अब जो है हम चलते हैं अपने काड़ी की तरफ